हमारे लिए पैन कार्ड सबसे महत्तुपूंग दस्तावेज है आपको अपना बैंक एकाउंट खुलवाना हो या फिर अपना आयकर रिटरन भरना हो बिना पैन कार्ड आप तैसीमा से अधिक शॉपिंग भी नहीं कर सकते सरकार ने वित्य कामों के लिए पैन कार्ड को अनिवादे कर दिया है अब जरा सूचिए कि तब क्या होगा जब आपका ये महत्तुपूंग दस्तावेज अवैध हो जाए फिर ना आप अपना बैंक एकाउंट खुल पाएंगे ना रिटरन भर पाएंगे ऐसा होना मुंकिन ह सरकार ने पैन कार्ड को आधार से लिंक करना अनिवारे कर दिया है पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना अनिवारे कर दिया है पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कराने के अंतिमतारिक है कत्तीस मार्च 2019 है मतलब ये कि अगर आपने कत्तीस मार्च 2019 तक अपने पैन अगर आपने 30 मार्च 2019 तक ऐसा नहीं किया, तो आपके पैन कार्ड को भी सी कैटेग्री में डाल दिया जाएगा। Income Tax Act की धारा 149 AA के तहट, अगर आपने 30 मार्च तक अपनी पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं किया, तो आपका पैन इंवैलिट माना जाएगा। पैन कार्ड आमानी होने के सिती में आप ना तो आएकर रिटरन भर पाएंगे, ना अपना बैंक को खाता खुलवा पाएंगे। आपको कहीं जाने के ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे बैठे ही अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं। या 56161 पर SMS धीज कर आधार को पैन से लिंक कर सकते हैं। तो आप पाएंगे। तो आपको कर दो में जाएंगे। झाल